नमस्कार, आप देख रहे हैं Vindhya टाइम्स और आपके साथ मैं श्रेया। Madhya Pradesh में समाधान योजना लागू हो गई है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये समाधान योजना क्या है, तो ये उन लोगों के लिए अच्छी खबर है जो लाखों बकायादार घरेलू बिजली उपभोक्ता हैं, यानी जिनका बिजली का बिल अभी भी नहीं भर पाया है, उनके लिए ये योजना लागू हुई है, समाधान योजना। इस योजना में बकाया बिल की 100 प्रतिशत सरचार्ज राशि के साथ 40 फीसदी मूल बकाया राशि माफ की जा रही है और इसका लाभ प्रदेश के हजारों उपभोक्ताओं को मिलेगा। आ, कुछ दिनों पहले हुई शिवराज कैबिनेट की बैठक में एक बड़ा फैसला लिया गया था, जहां पर बिजली बिल उपभोक्ताओं को 100 प्रतिशत सरचार्ज राशि के साथ 40 फीसदी मूल बकाया राशि माफ की जाएगी, जिससे बिजली उपभोक्ताओं को बड़ी राहत मिल सकती है। अब यह योजना Madhya Pradesh में लागू हो गई है। समाधान योजना का लाभ 31 अगस्त 2020 तक की बकाया राशि जमा कराने वाले उपभोक्ताओं को मिलेगा। योजना का लाभ लेने के लिए उपभोक्ता को 15 दिसंबर तक बिजली कंपनी में अपना आवेदन जमा करना जरूरी है। जो भी उपभोक्ता हैं जिनका बिजली का बिल यो, इस योजना का लाभ उन्हें मिलना है, इकतीस हजार इकतीस अगस्त 2020 तक की बकाया राशि जो जमा नहीं किया है उनको अपना आवेदन ज़रूर बिजली विभाग में जाकर जमा करना होगा। ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने बताया है कि समाधान योजना उन उपभोक्ताओं के लिए है जिन पर 31 अगस्त 2020 तक के बिल बकाया हैं। उन्होंने ये अपील भी की है, इस योजना में उपलब्ध दो विकल्पों में से किसी को चुने। दरअसल कोरोना महामारी के कारण कई लोगों की नौकरी और धंधा पानी भी बंद हो गया है। ऐसे में उपभोक्ता बिजली बिल बकाया जो राशि है उसको जमा करने में असमर्थ थे और इन तमाम परिस्थितियों को और उपभोक्ताओं की कठिनाइयों को देखते हुए प्रदेश सरकार ने यह फैसला किया और बिजली बिल का बिल अदा करने में उन्हें दिक्कत आ रही थी, उसका समाधान इस योजना को लागू करके प्रदेश सरकार ने निकाला है। तो बिजली उपभोक्ताओं के लिए ये एक बड़ी राहत की बात है। जो दो विकल्प की बात ऊर्जा मंत्री ने की है वो ये है कि पहले विकल्प के रूप में बकाया मूल राशि का 60 प्रतिशत एक मुश्त भुगतान करने पर 100 प्रतिशत सरचार्ज और बाकी 40 प्रतिशत मूल बकाया राशि माफ की जाएगी। और दूसरे विकल्प में ये कहा गया है कि मूल राशि का 75 प्रतिशत छः समान किश्त में भुगतान करने पर 100 प्रतिशत अधिभार की राशि और बाकी 25 प्रतिशत मूल बकाया राशि माफ़ की जाएगी। इन दो विकल्पों में से कोई एक विकल्प उपभोक्ता चुन सकता है और बिजली बिल का जो भार है उनके सर पर उसको कम कर सकता है। इसके अलावा बता दें कि योजना के दोनों विकल्पों में माफ़ की जाने वाली 100 प्रतिशत सरचार्ज की पूरी राशि और माफ़ की गई मूल राशि का 50 प्रतिशत संबंधित विद्युत वितरण कंपनी भरेगी। माफ़ की गई मूल राशि का शेष यानी बाकी 50 प्रतिशत राज्य शासन भरेगा और इसके एवज में वितरण कंपनी को सब्सिडी दी जाएगी। 30 दिन के अंदर निपटारा करने की भी बात कही गई है। इस योजना में अप्लाई करने की आखिरी तारीख 15 दिसंबर है। बिजली वितरण कंपनियों को ये निर्देश दिए गए हैं कि उस दिन तक जितने भी आवेदन मिले उन सब का निपटारा 30 दिन के अंदर किया जाए, यानी 30 दिन के अंदर योजना का लाभ उपभोक्ताओं को मिल सके। अगर उपभोक्ता 15 दिसंबर तक अप्लाई नहीं करते हैं तो वितरण कंपनी को बकाया बिल अगले महीने के बिल में शामिल कर देगी। तो ये योजना समाधान योजना Madhya Pradesh में लागू कर दी गई है, जिससे जो बिजली उपभोक्ता हैं जिनकी राशि बिजली बिल जमा नहीं हो पाया है उनको इससे बड़ा लाभ मिलेगा। लेकिन दो जो विकल्प हैं उन पर ध्यान रखें और 15 दिसंबर तक आवेदन ज़रूर करें ताकि इस योजना का लाभ मिल सके।